घोड़ा का नाम चेतक, उसका आधार कार्ड रहता है, समझ रहे हैं, बाईस फीट इतना बड़ा पहाड़ फानेगा कोई कैसे, तीने पैर पे लेके आए चेतक, कूद गया महाराणा प्रताप को उस पर वहां पर। आप घोड़ा खरीदने जाइएगा ना, इनके घोड़ा का नाम चेतक, घोड़ा का नाम चेतक, चेतक को घुमाए और उसके बाद दूसरी पहाड़ी से जंप करके दूसरी जगह चले, लेकिन वो लगभग बाईस तेईस फीट का नाला था वहां पर, पहाड़ था यहाँ से वहां तक जाना बड़ी मुश्किल था, वहां से उस पार जाना, समझ रहे हैं, बाईस फीट यहाँ से वहां तक है, इतना बड़ा पहाड़ फानेगा कोई कैसे यहाँ पर। तो चेतक का ना एक पैर टूट चुका था, तो तीने पैर पे लड़ रहा था वहां पर, कट गया, मतलब युद्ध में ना कट गया था, पैरवा टूट गया था उसके पूरा। अब उसके बाद तीने पैर पे लेके आए चेतक, कूद गया महाराणा प्रताप को उस पार वहां पर। तो वहां पे इसीलिए चेतक की कहानी बहुत है। फिर उधर जाके चेतक को ज्यादा चोट लग गया, जख्मी हो गया, तो चेतक की मृत्यु हो गई थी आगे जाके। जैसे बुकेफेराल कैसे वफादार था, तो हर राजा का अपना घोड़ा बहुत वफादार रहता वहां पे। युद्ध के मैदान में ना उसी के लिए रहते थे सब घोड़ा। वहां पे घोड़ा बहुत महंगे मिलते हैं सब, हाई वाला नहीं जो ना एक्का में घुसता है सब, ये सब वो कैटेगरी का नहीं है सब, ये सब इन सब के बस का है सब, खाली ये तो गधा का तो सब मॉडिफाइड वर्जन है सब। <laughs> वो सब जो एकदम मेन लाइन के घोड़े आते हैं, आप घोड़ा खरीदने जाइएगा ना तो उसका आधार कार्ड रहता है, Aadhaar card in the sense उसका पता रहेगा कि इसका बाप कौन था, माँ कौन थी, दादा दादी सब पता रहता है। हाँ, और उसको बोलिएगा ना, जाइएगा राजस्थान में खरीदने और कहेगा कि चेतक के, चेतक लाइन के घोड़ा चाहिए, तो चेतक के बाल बच्चे सबका रजिस्टर रहता है। पहले राजा ऐसे थोड़े ना अकलेल बकलेल घोड़ा रखते थे सब वहां पर, एकदम बेहतरीन वहां पे। और उनका अगर चेतक लाइन का घोड़ा लीजिएगा तो बहुत महंगा पड़ेगा आपको। ऐसे ही सब अबलक उबलक ले लीजिएगा नॉर्मल तो आपको मान के चलिए पचास हजार से एक लाख के बीच में छोटका बचवा चालू हो जाते हैं सब, छोटका लाख दो लाख में। और वो लाइन जाएंगे ना चेतक की नस्ल का पच्चीस तीस लाख, उसके अलावे उसका मालिक जितना बोल दे। बट एक तो होता है ना, अब जैसे आपको अपने आंख बेचना ही नहीं है तो बोल दीजिए बीस करोड़, एक वो अलग होता है कि बेचना ही नहीं है तो बोल दो यहाँ पे, आ कहीं कोनो बोल दिया हाँ ले आओ, का डील कैंसिल, नहीं समझे। लेकिन बहुत महंगा आते हैं सब घोड़ा सब वहां पर, और वो घोड़ा बारात में नहीं लगते हैं सब, अरे दूल्हा को सीढ़ी लगा के चढ़ाना पड़ेगा ऊपर, इतने हाइट पे होते हैं सब घोड़ा यहाँ पे। और वो उसके सामने हारमोनियम बजाएंगे तो नहीं, दुकान से कूद काद का तो टूट देता है सब यहाँ पे, बहुत खतरनाक होता है सब घोड़ा सब। अब मेला वाला में कभी ले जाते हैं सब, बड़ा होता है सब।